एक बार की बात है। आज भी उस मंदिर की रखवाली करता और वहीं पर रहता है। लेकिन राधा हर सोमवार भगवान शिव के पास जाती और घंटों उनकी पूजा करती। और वहाँ एक कटोरी में दूद रखकर चुपचाप वहाँ से चली जाती। और अगले दिन कटोरी से दूद गायब हो जाता। गाउं के जमीदार का बेटा राकेश राधा से प्यार करता। उसने वादा किया था कि वह जल्द ही राधा से शादी कर लेगा। लेकिन उसने राधा को धोका देकर हमेशा के लिए शहर चला गया। अब राधा पेट से थी और बहुत बीमार थी। वह ज्यादा देर तक जीने वाली नहीं थी। इसलिए अपने बच्चे को लेकर वो शिव मंदिर गई। और भगवान से रोर रोकर कहने लगी। हे भगवान, मैंने हमेशा तेरी पूजा की। तुझ पर विश्वास रखा, पर अब मेरे पास जादा समय नहीं है। मैं अपने बच्चे को तेरे शरन में छोड़ रही हूँ। और राधा की मौत हो गई। तब ही बच्चे के किलकारी सुनते ही, सालों से भगवान शिव से लिप्टी हुई इच्छाधारी नागिन एक और बच्चे के पास आती है। और उसे अपनी गोद में उठाती है। नागिन कहती है। अब वो नागिन उसी गाउं में कोकिला के नाम से एक घर में रहने लगी। और राधा के बच्चे को पालने के लिए गाउं में छोटे मोटे काम करने लगी। गुजरते वक्त के साथ राधा का बेटा राजू दस साल का हो गिया। राजू हर सोमवार अपनी मा के साथ उसी शिव मंदिर में पूजा करने के लिए जाने लगा। अब इच्छाधारी नागिन बनी कोकिला दिन भर खेतों में काम करती और फिर राजू का खयाल रखती। राजू भी स्कूल जाने लगा था। कोकिला पैसे कमाने के लिए दिन भर मेहनत करने लगी और राजू की जरूरतों को पूरा करती। कोकिला राजू के प्यार से बहुत खुश थी। राजू भी कोकिला के साथ बहुत खुश था। लेकिन कोकिला सानों से अपने पती नागराज का इंतिजार कर रही थी, जो कोकिला से वादा करके गया था कि एक दिन वो जरूर लोट कर वापस आएगा। कई साल पहले नागराज को शिव मंदिर से एक बाबा अपने मंतर की शक्तियों से कैद कर ले गए थे। पर अब कोकिला को ये बात पता भी नहीं थी कि नागराज जिन्दा है या मर गया। एक दिन राजू स्कूल से लोट कर अपनी मां से बोला, मां, आज मैंने स्कूल में देखा कि एक बड़े मोटे काले बाबा साब को दिखाने ले आये थे। स्कूल में सभी बच्चे उसे देखकर डर गए, मैं भी डर गया, मुझे भी साब से बहुत डर लगता है। तो कोकिला बूली, डरने की कोई बात नहीं बेटे, यहां साब कहां से आएगा, अगर आएगा, तो मैं उसे भगा दूँगी। जल्द ही नाग पंचमी का त्योहार आ गया, और बाहर से कई सारे साधू, साब का खेल दिखाने के लिए भोलपुर गाहों में आ गया। एक दिन उनमें से एक सपेरा कोकिला के घर में भी भिख्षा मांगने आ गया। सपेरे को देखकर कोकिला एकदम डर गई और बुली। यहाँ मेरे पास तुमें देने के लिए कुछ नहीं है, ये बीन बजाना बंद करो और जाओ यहां से। सपेरे ने कोकिला को देखा, तो उसे कोकिला पर शक हुआ, कि वो कोई आम मानव नहीं है। सपेरा वहां से चला गया लेकिन सपेरे के पिटारे से एक नाग वहीं कोकिला के घर के अंदर घुज गया वो सांप कोई और नहीं बलकि कोकिला का नागराज था सांप के सर पर निशानी देख कोकिला समझ गई कि वो नागराज ही है जिसकी मने निकाली जा चुकी है उस दिन वहाँ पर गाँवाले लाठी लेकर आ गए और राजों की जान बचाने के लिए उन्होंने कोकिला और नागराज को लाठी से मार मार कर जख्मी कर दिया। बेचारी कोकिला अपने बेटे को दिये वचन के कारण वापस मानो रूप में नहीं आ सकी और उसे अपनी जान गवानी पड़ी। तभी वो सपेरा वहाँ लोट कर आया और दोनों सापों को मरा देख। उसने सब को ये सच्चाई बताई कि वो दोनों इच्छा धरी नाग न नागिन थे। सारी कहानी जानकर गावालों को अपने किये पर पच्चतावा हो गया। और अब वो पुराने शिव मंदिर में फिर से भगवान शिव की पूजा करने लगे और जमीदार अपने पोते राजु को पालने लगा। ये कहानी बहुत ही रहस्यमई और अनोखी है जो एक इच्छा धरी नागिन और उसके प्यार की है। शंकर के दादा जी आंगन में भगवान भोले नात की दूज से अभिशेक कर पूजा कर रहे थे। दादा जी बोले ओम शंकराय नमहां ओम शेव शंकराय नमहां ओम शेव शंकराय नमहां दादा जी को पूजा करते देख शंकर बुला दादा जी मैं चलता हूँ लगता है आज बहुत ही देर हो गई है अब तो शॉटकट ही लेना पड़ेगा आप रतना के घर चले जाईएगा मुझे आने में जरा देर हो जाएगी शंकर स्कूटर लेकर जंगल के शॉटकट वाले रास्ते से शहर जाने के लिए निकल पड़ा शंकर गुंगुनाते हुए जंगल क को बचा लिया सियार से डर कर लड़की शंकर के गले लग गई शंकर बोला तुम घबराओं मत वो सियार अब जा चुका है लेकिन तुम यहां पर अकेली तो लड़की बोली मेरा नाम मेगा है मैं यही पास के गाउं में रहती हूँ कुछ काम से जा रही थी और रास्ता अब मुझे काफी देर हो जाएगी मेरा वापस लोट नहीं ठीक होगा तुम मुझे यहां छोड़ दो कल मैं तुम्हें यही मिलूंगी इतना कहकर वो लड़की महां से चली गई शंकर देर रात अपने खर वापस आ गया और अगले दिन जब वो शहर जाने के लिए निकला तो वो लड़की फिर शंकर को दिखाई दी शंकर ने जैसे ही स्कूटर रोपना चाहा एक काली बिल्ली के रास्ते में आने से स्कूटर फिसल गई और शंकर के हाथ में चोट लग गई यह देखकर लड़की आई और शंकर के खाओं में जड़ी बूटी लगाने लगी लड शंकर ने अपने दादा को मेघा के बारे में बताया सारी बातें सुनकर दादा जी एकदम खबरा गए और सारी बात समझ भी गया उन्होंने मेघा से मिलने की इच्छा जताई अगले दिन शंकर मेघा को गाओं में अपने घर दादा जी से मिलवाने ले आया जहां कुछ बुजर्गों की भेड़ी कठा थी शंकर बुला दादा जी ये वही लड़की है मेघा जिसके बारे में मैंने आपको बताया था लेकिन दादा जी और बाकी लोगों में से कोई भी मेघा को देख नहीं सकता था लेकिन दादा जी ने चुपचाब दादा जी और बाकी लोगों ने दिखा कि ग्लास हवा में जैसे उड रहा हूँ। दादा जी सब कुछ समझ गए और बुले, मैं जल्धी तुम दोनों की शादी का मोहरत निकलवाता हूँ। शंकर बोला, लेकिन दादा जी, रतना… दादा जी बुले, शंकर, तुम रतना की फिकर छोड़ो, मेघा से बहुत गुणी और खूब सुरत रतना थोड़ी ही है। ये सुनकर मेघा बहुत खोश हुई और चली गई। मेघा की सच्चाई सिर्फ दादा जी और गाओं के मुखिया और पंडित भैरो को पता थी। तीनों ने शंकर को बचाने का एक उपाए निकाला। दादा जी ने कहा, भैरो ये बात सिर्फ हम दोनों को पता है कि ये वही इच्छाधारी नागिन माया है जो 20 साल से जवान लड़कों को अपना शिकार बना रही है। और इस बार का शिकार मेरा पोता है। उसे मिले श्राब की वज़े से वो अद्रिश्य है। व मेगा को पिलाने के लिए शंकर के हाथ दूद भीजवाते हैं जिसमें भैरो का मिलाया विश्थ था। दूद पिते ही मेगा अपने नाग रूप में बदल जाती है और तडपने लगती है। ये देखकर शंकर चौंक जाता है। तब मेगा कहती है। लेकिन तुम्हारी सच्चाई और अच्छाई की वज़े से मैं सच में तुम्हें पसंद करने लगी थी। और मैं जानती थी कि आज पूरन मासी की रात तुम्हारे दादा जी के हाथों मेरी मौत तय है। लेकिन तुम्हारी पतनी बनकर मैं इस संसार से जाना चाहती थी। यही मेरी इच्छा थी, जो अब पूरी हुई, अब अपनी मनी मैं तुम्हें सौपती हूँ, जो मुसीबत में इस गाउं की रक्षा करेगी, मेरी वज़े से इस गाउं के पंदरा जवान लड़कों की जान गई, मुझे माफ करना। मेघा की बातें सुनकर दादा जी और भैरो को अपने किये भूल पर पच्चतावा हुआ, और शिव मंदिर में वो मनी रखकर मेघा को गाउं की देवी की तरह वो लोग पूझने लगे।